हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, Indian Polity के थर्टींथ लेक्चर में आपका स्वागत है। आज के लेक्चर में हम जो Emergency के बचे हुए पार्ट थे उनको हम कवर करने वाले हैं। तो पहले थोड़ा सा एक बार हम जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं कि कल हमने क्या क्या डिस्कस किया था। कल देखो, एक तो हमने National Emergency की बात है वो की थी, यानी कि राष्ट्रीय आपातकाल, जो कि आपको पता है आर्टिकल कौन सा था, 352। इसके बाद में हमने देखा था State Emergency, या फिर हम बात करते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी, या फिर हम बात करते हैं president rule यानी कि राष्ट्रपति शासन। इन दो तीन नामों से इसको जाना जाता है। और ये कब लगती है, इसकी कंडीशन में डिस्कस की थी। अगर स्टेट के अंदर जो भी काम है, मतलब ये सरकार है वो विधि के अकॉर्डिंग काम नहीं कर रही है, बहुत ही मनमर्जिया इधर उधर उल्टे सीधे काम कर रही है, उस कंडीशन में सरकार को बर्खास्त कर दिया जाता है। और जो राज्य चलाने का काम है स्टेट का, वो या तो गवर्नर के हाथ में आ जाता है, और फिर गवर्नर का आपको पता है प्रेसिडेंट के अंडर काम करते हैं, तो मतलब डायरेक्टली प्रेसिडेंट का रूल यहाँ पे हो जाता है। इसलिए इसको प्रेसिडेंट मतलब रूल या राष्ट्रपति शासन के नाम से भी जानते हैं। State Emergency इसलिए कहते हैं क्योंकि स्टेट के ऊपर ही लगाई जाती है नॉर्मली। स्टेट की अगर सरकार ढंग से काम नहीं कर रही हो, मतलब वो कोई ना कोई विधि के अकॉर्डिंग जो भी गाइडलाइंस हैं, संविधान के जो रूल्स वगैरह हैं, उनके अकॉर्डिंग काम नहीं कर रही हो, तभी Emergency लगाई जाती है। बाकी हमने ये देखा था इसके बारे में कि इसको 60 दिन के भीतर, मतलब विद इन 60 डेज हैं, वो पार्लियामेंट से अप्रूवल लेना होता है कि हाँ भाई ये Emergency आगे कंटिन्यू रहे। और मैक्सिमम जो इसका टाइम पीरियड होता है वो होता है वैसे 3 ईयर। 3 साल के बाद एट एनी कॉस्ट इलेक्शन करवाने ही पड़ते हैं। 3 साल का मैक्सिमम टाइम पीरियड होता है। और वैसे क्या प्रावधान है, एक बार में 1 साल के लिए लगाई जाती है और हर 6 महीने में इसको अप्रूवल है वो करवाना होता है। और कौन सी, सिंपल मेजोरिटी, यानी कि साधारण बहुमत से सारा काम है वो यहाँ पे डन किया जाता है। जबकि जो हम बात करें नेशनल यहाँ पे Emergency की बात थी, उसमें क्या था, 30 दिन का टाइम था और स्पेशल मेजोरिटी की बात है वो की गई थी। जबकि यहाँ पे साधारण बहुमत है और 60 दिन का टाइम पीरियड है। तो ये हमने मोटा मोटा फ्रेमवर्क देख लिया था। इसके बाद हमने ये भी देखा था कि स्टार्टिंग में 1 साल के लिए लगाई जाती है और अगर 1 साल के बाद इसको वापस आगे एक्सटेंड करना होता है तो उसके लिए दो कंडीशन होती हैं। या तो उस राज्य में मतलब National Emergency लगी हो, यानी कि राष्ट्रीय आपातकाल लगा हुआ हो आर्टिकल 352 वाला, या फिर जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है वो ये बोलते कि भाई यहाँ पे इलेक्शन करवाने का माहौल नहीं है, बहुत ही ख़राब है, जैसा कि अभी हम बात करें जम्मू एंड कश्मीर में हो रखा है, तो सेम वो सिचुएशन हो, उस कंडीशन में वापस उसको आगे एक्सटेंड किया जा सकता है। और अगर आप एक्सटेंड कर भी रहे हो तो लास्ट और लास्ट टाइम पीरियड होता है 3 साल, मतलब 3 साल में तो आपको वहाँ पे मामला सेट करना ही होगा और इलेक्शन करवा के ही छोड़ने होंगे और वहाँ पे सरकार बनानी ही होगी। ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पे देख ली। अब हम थोड़े से आगे चलते हैं। देखो, दो चार चीज़ें आपको बताता हूँ फैक्ट। एक तो आपको सरकारी आयोग के बारे में पता ही होगा, यहाँ देख लेते हैं सरकारी आयोग। ये देखो बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है और ये 1983 में बनाया गया था। ये किस लिए था, इसका मेन मोटो ये था सेंटर एंड स्टेट रिलेशन को लेके, मतलब इन्हें सेंटर और स्टेट के रिलेशन को लेके गाइडलाइंस वगैरह हैं, काफ़ी सारी रिकमेंडेशन दी थी और उसमें कुछ रिकमेंडेशन को मान भी लिया गया था और कुछ को इनडायरेक्टली इंप्लीमेंट किया गया था। तो जब भी स्टेट और सेंटर यानी कि राज्य और केंद्र के बीच में रिश्तों की बात आती है तो आप सरकारिया आयोग का मेंस में जरूर जरूर जिक्र करोगे, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है और आपको इसकी रिकमेंडेशन पता होना चाहिए। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ आपको सारी की सारी रिकमेंडेशन रटने बैठना है, बट आपको जो मेजर रिकमेंडेशन है वो आप लक्ष्मीकांत से पढ़ सकते हो और जब हम लक्ष्मीकांत कवर करेंगे तो वहाँ पे इनको हम कवर करते हुए चलेंगे। तो यह मैंने आपको फैक्ट बता दिया। दो चार छोटे छोटे फैक्ट जैसा मैंने आपको पहले ही बताया था कि केशवानंद भारती केस, थोड़ा वो अभी आपको रिवाइज करवा रहा हूँ एक बार ये चीज़ें क्योंकि ये आगे आने वाली हैं। केशवानंद भारती केस ये था केशवानंद भारती वर्सेस केरल स्टेट का। ये ध्यान रखना, केशवानंद भारती केस में ये कहा गया था कि जो प्रियम्बल यानी कि जो प्रस्तावना है ना संविधान की, वो भी एक संविधान का ही हिस्सा है। समझ में आ गया, प्रस्तावना भी संविधान का ही एक पार्ट है। ये तो कहा गया था केशवानंद भारती केस में। केशवानंद भारती केस से पहले एक केस था, वो था बेरूबाड़ी केस, और बेरूबाड़ी में ये कहा गया था कि भाई नहीं, इस प्रस्तावना यानी कि प्रियम्बल कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है। बट केशवानंद भारती ने फिर कह दिया गया कि नहीं नहीं भाई साहब है, गलती हो गई पीछे तो छोड़ो उस बात को, बट आगे से प्रस्तावना भी संविधान का एक अहम पार्ट है। इसके बाद में हमने वैसे डिस्कस किया था Minerva Mill case. Minerva Mill case हुआ था वैसे 1980 में हुआ था, और इसमें ये कहा गया था कि जो डीपीएसपी, जिनके बारे में हमने डिस्कस किया था ना कि भाई डीपीएसपी है ना वो सर्वोपरि हैं क्योंकि वो भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ठीक है, एक था गोलकनाथ। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, देखो ये रिवीजन आपका हो जाए ना यहाँ पे तो आपको चीज़ें तुरंत माइंड में याद रहें, क्योंकि ये पॉइंट है ना आंसर राइटिंग में बहुत हेल्पफुल होते हैं। जब आप एग्जाम में आंसर लिख रहे होते हो ना मेंस में, तो इतना टाइम पीरियड होता नहीं है आपके पास कि आप बहुत सारी चीज़ों को सोच सको। तो उस टाइम पे सीन क्या होता है, अगर आपने अच्छी प्रैक्टिस की है, पहले से ही सब कुछ प्रिपेयर किया हुआ है, तो हाथ ऑटोमेटिकली आगे लिखता हुआ रहता है, तो आपका काम आसान हो जाता है। क्योंकि आपको पता है मेंस में टाइम पीरियड बहुत ही कम होता है, आंसर राइटिंग में काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस रह जाते हैं, तो हमें सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करना ज़रूरी होता है। और अगर सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है तो टाइम चाहिए, टाइम चाहिए तो ऑब्वियसली हम सोच नहीं पाएंगे, सोच नहीं पाएंगे मतलब अगर हमारी पहले से प्रैक्टिस है तो जो जो पॉइंट हमारे दिमाग में ऑटोमेटिकली सीक्वेंस पर ही आते रहेंगे तो उनको हम आराम से लिख सकते हैं। इसलिए ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप ये नहीं लिखोगे तो आपको मार्क्स नहीं देंगे, जीरो मार्क्स मिल जाएगा। अगर आप ये लिखते हो तो एक वैल्यू एडिशन हो जाता है और कई बार डायरेक्टली पूछ भी लिया जाता है। गोलकनाथ में एक आ गया था, डिस्कस किया होगा शायद हमने इस चीज़ के बारे में। हाँ, गोलकनाथ केस में क्या गया था कि फंडामेंटल राइट है ना, उनके साथ आप कोई भी तोड़फोड़ नहीं कर सकते। ये भाई साहब मतलब नेचर के द्वारा दी गई है एक तरीके से, संविधान अकेला ही नहीं दे रहा है, नेचर के द्वारा प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं और एक हर इंसान की जिम्मेदारी है कि वो फंडामेंटल राइट को प्राप्त करे।
अब देखो जो State Emergency या फिर हम बात करें यहाँ पे State Emergency की बात ही चल रही थी ना अपनी, यानी कि राष्ट्रपति शासन को भी जिसे हम बोल सकते हैं। इसके बारे में कुछ फैक्ट हैं। पहली बात तो ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट है ना, उसने केस हुआ था S R Bommai versus union government, ये हुआ था 1994 में। S R Bommai versus union government, ये हुआ था 1994 में। तो इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कुछ वर्डिक्ट दिए, कुछ गाइडलाइंस दी कि भैया आप इन इन गाइडलाइन को ही फॉलो करके आप जो president rule यानी कि राष्ट्रपति शासन है वो लगा सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप हर किसी बेसिस के ऊपर तुक्का मार के अपनी मनमर्जी से ही स्टेट की पावर है वो छीन लो। जैसे कुछ कंडीशन ऐसी दी गई कि इन परिस्थितियों में आप वहाँ पे राष्ट्रपति शासन है वो नहीं लगा सकते। कौन कौन सी? पहली बात तो ये ये मान लो कि हाँ एग्जाम्पल ले लो किसी भी स्टेट का, एग्जाम्पल हम अभी ले लेते हैं, सबसे फिलहाल एमपी का ले लेते हैं, चलो मध्य प्रदेश का अभी करंट का टॉपिक है। मध्य प्रदेश में भी कांग्रेस की सरकार है, ठीक है, और एक साइड है बीजेपी। अब ये मान लो कि आपको पता है कि वैसे भी कांग्रेस है, उसको वहाँ पे मेजोरिटी तो मिली हुई है, खैर वो इसके साथ अलायंस है उनके साथ मिलके। ये मान लो कि कांग्रेस को अगर मेजोरिटी नहीं मिलती, इन किसी के पास भी पूर्ण मेजोरिटी नहीं होती, तो ऐसा नहीं है कि भाई साहब जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वहाँ पे तुरंत इमरजेंसी लगा दें। कि पहले मौका देना चाहिए उनको सरकार बनाने का। अगर सरकार, सरकार बन जाती है तो इसके बाद उनको लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने का टाइम तो दो। ऐसा नहीं कि आप हर किसी रीजन पे तो कर दोगे नहीं भाई साहब सरकार नहीं बना पा रहे तो आप इमरजेंसी लगा रहे हैं, ऐसा नहीं कर सकते हैं। या फिर कोई पार्टी, ये मान लो कि कांग्रेस को आप यहाँ पे मध्य प्रदेश में कह दिया कि आप सरकार बनाइए और कांग्रेस है वो अपनी मेजोरिटी हासिल नहीं कर पा रही है, मतलब जो भी विधानसभा है वहाँ पे विधान पटल पे कांग्रेस अपनी मेजोरिटी साबित नहीं कर पा रही, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगाओ। कोई बात नहीं, कांग्रेस साबित नहीं कर पा रही तो दूसरी पार्टी को मौका दो, टाइम दो, कुछ ना कुछ तो होना चाहिए ना। तुरंत ही आप राष्ट्रपति शासन की बात वहाँ पे नहीं कर सकते। सेकेंड बात, अगर कोई मुख्यमंत्री, तो अभी एग्जाम्पल लेते हैं कमलनाथ का ही, जो एमपी के मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ, अगर उन पे भ्रष्टाचार के आपको पता है अभी आरोप भी लगे हुए हैं, तो ऐसा नहीं है कि आरोप लग गए इस कंडीशन पे भाई साहब जो मतलब वहाँ पे राष्ट्रपति शासन है वो लगा दिया जाए, सेंट्रल है ऐसी मनमर्जी नहीं कर सकता। तो इस तरीके की कुछ गाइडलाइंस यहाँ पे दी गई हैं जो आपको पता होना बहुत बहुत ज़रूरी है। कुछ और भी गाइडलाइंस हैं, जैसे लोकसभा की बात करते हैं, हाँ, कि यदि लोकसभा का जो नॉर्मल इलेक्शन होते हैं ना, और इसके बाद में स्टेट के अंदर कोई भी पार्टी है उसको मेजोरिटी नहीं मिल रही, एग्जाम्पल हाँ इसी ले लेते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट कहाँ है? बीजेपी की है, आपको बताइए। और मध्य प्रदेश में भी कौन है? कांग्रेस। जबकि कांग्रेस से पहले वहाँ पे कौन था? बीजेपी। मतलब सेंट्रल में भी पहले बीजेपी थी और स्टेट में भी पहले बीजेपी थी। और खैर सेंट्रल में आज भी बीजेपी है, बट वहाँ पे आज स्टेट में कांग्रेस है। तो बीजेपी ये लगे कि यार नहीं मैं तो यहाँ हार गई तो मतलब कि मनमर्जी कर लेती हूँ और राष्ट्रपति शासन लगा देती हूँ और फिर से इलेक्शन करवा देती हूँ, ऐसा नहीं कर सकती। मतलब कि सत्तारूढ़ पार्टी अगर हार जाती है स्टेट में तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो वहाँ पे कोई मतलब डरा धमका के ऐसे कोई भी राष्ट्रपति शासन का काम धाम नहीं कर सकती है। या फिर राज्य में मान लो कि कानून व्यवस्था बिगड़ रही है और स्टेट ये बोल रहा है सेंटर के भाई साहब आप हेल्प कीजिए, आप थोड़ी फोर्स वगैरह भेजिए, हमें इसकी ज़रूरत है। कोई कंडीशन मतलब रखी जा रही है कि हाँ इस इस तरह की प्रॉब्लम है, ये मान लो कि या फिर कोई महामारी फैल जाए, कुछ और भी कोई ऐसे रीजन्स हो जाए, बाढ़ वगैरह आ जाए, तो उस कंडीशन में सेंटर तुरंत वहाँ पे इमरजेंसी नहीं लगा सकता, यानी कि वहाँ पे राष्ट्रपति शासन नहीं लगाया जा सकता कि आप लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन नहीं कर पा रहे हो, जो कॉन्स्टिट्यूशन की गाइडलाइन है उनको फुलफिल नहीं कर रहे हो, तो इसीलिए हम यहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगा रहे हैं, ऐसा नहीं चल सकता। तो ये मैंने आपको कुछ फैक्ट बताए हैं, खैर आगे भी हैं, एक सेकेंड। हाँ, अगर कोई भी स्टेट है उसकी जो इंटरनल आप बोल सकते हो कि पीस है या आंतरिक आंतरिक शांति है वो मतलब बेदखल हो गई है, डिस्टर्ब हो गई है, जैसा कि कुछ कोई चीज़ को लेके विरोध स्टार्ट हो गया है, छोटे मोटे दंगे स्टार्ट हो गए हैं, तो स्टेट को मौका देना चाहिए, स्टेट को टाइम देने की जिम्मेदारी बनती है सेंटर की, और ये सेंटर की जिम्मेदारी होती है कि वो उनकी हेल्प करे, उनको सपोर्ट प्रोवाइड करवाए। अगर उनको फोर्स की ज़रूरत है तो उनको फोर्स प्रोवाइड करवाया जाए ताकि वो लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करें। डायरेक्टली अपने पास कमांड नहीं, पहले स्टेट को मौका देना चाहिए। अगर स्टेट फिर भी नाकाम हो जाता है, सारे काम धाम फेल हो गए, कुछ भी काम नहीं कर रहा, स्टेट का जो भी सिस्टम था सारा तहस नहस हो गया, उस कंडीशन में ही आप वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगा सकते हो। या फिर जैसे मैंने आपको बताया कि विधानसभा के इलेक्शन हुए हैं और किसी भी पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिली है, तो उस कंडीशन में राज्यपाल है उसके पास मौका होता है कि वो किसी भी पार्टी को खैर बोल सकता है कि आप सरकार बनाइए। बट नॉर्मली क्या होता है, जिस पार्टी के पास ज़्यादा सीटें होती हैं उनको मौका दिया जाता है पहले कि भाई आप सरकार बनाइए, और ये उम्मीद की जाती है कि भाई राज्यपाल है वो सही ढंग से काम करें। बट ऐसा नहीं है कि वहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाए कि पूर्ण मेजोरिटी नहीं है। इसी के साथ ही अगर कोई रीजन ऐसा है कि वहाँ पे सत्तारूढ़ पार्टी, जैसे मान लो कि अभी मध्य प्रदेश में कमलनाथ की सरकार अगर किसी भी रीजन से गिर जाए, तो राज्यपाल ऐसा नहीं है कि तुरंत ही वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगाने के लिए राष्ट्रपति से सिफारिश करें कि भाई हालात बहुत ख़राब हो गए हैं, आप यहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगाइए। जैसा कि आपको पता होगा अरुणाचल प्रदेश में भी हुआ था, और हम बात करें तो आई थिंक उत्तराखंड में हुआ था अभी एक दो साल पहले। तो बाद में सुप्रीम कोर्ट ने और हाई कोर्ट ने उसको नल दे दिया कि नहीं भाई ये तरीका गलत है, आप टाइम तो दो पहले, ऐसे थोड़ी लगा सकते हो मन मर्जी से ही।
हाँ, अब दो फैक्ट हैं, कहाँ गया खाली पेपर। जो सुप्रीम कोर्ट है उसने दो कंडीशन बताई है कि अगर ऐसा मतलब इन रीजन की वजह से आप नेशनल सॉरी जो राष्ट्र क्या नाम था State Emergency या president rule लगा रहे हो वो ख़त्म हो जाएगा। कौन कौन से? देखो, अगर राष्ट्रपति शासन लगाया जा रहा है, ठीक है, और जो तीस दिन सॉरी साठ दिन का जो टाइम पीरियड है सिंपल मेजोरिटी का, अगर उसमें वो प्रस्ताव पारित ही नहीं हो पाया संत पार्लियामेंट में, तो वो अपने आप खत्म हो जाएगा, तब तो कोई झंझट ही नहीं रहेगा और जो सरकार पहले बनी हुई थी वो वापस बहाल हो जाएगी। जैसे मान लो कि मध्य प्रदेश में किसी भी रीजन से कोई भी बहाना मार के अगर सेंट्रल गवर्नमेंट वहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगा देती है और उसके बाद में वो पार्लियामेंट से अगर पारित ही नहीं हो पाता है वो प्रस्ताव, तो जो सरकार पहले भी है कांग्रेस की वो वापस कंटिन्यू हो जाएगी। दूसरा सीन ये है कि हाई कोर्ट, ध्यान से सुनना, यहाँ पे हाई कोर्ट के पास भी पावर है और सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में से किसी ने भी सेंट्रल के उस राज्य में राष्ट्रपति शासन के आदेश को रद्द कर दिया हो, इनके हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि नहीं भाई साहब, जो आपने राष्ट्रपति शासन लगाया है मध्य प्रदेश में उसका मेथड गलत है, ये ऐसा नहीं कर सकते, तो उस कंडीशन में सरकार वापस बहाल कर दी जाएगी, मतलब राष्ट्रपति शासन खत्म हो जाएगा। बस यहाँ पे ये ध्यान रखना कि हाई कोर्ट के पास भी ये पावर है। आप थोड़ा यहाँ कंफ्यूज हो सकते हो, बट ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि जो हाई कोर्ट होता है इसके पास भी ये पार्ट जो पावर है यहाँ पे वो दी गई है। तो ये पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करते हैं एक इमरजेंसी और रह गई है। देखो ऑलमोस्ट हमने सारे पॉइंट कवर कर लिए हैं, इसका इफेक्ट भी हमने देख लिया है। एक है यहाँ पे लास्ट में, वो है Financial Emergency या फिर हम जिसे बोल सकते हैं वित्त आपात। इसकी बात करें तो यह है आर्टिकल 360। पहले कौन सी डिस्कस किए हैं? 352, चौथी National Emergency, इसके बाद में 356 और इसके बाद में 360। 360 में है Financial Emergency. पहली बात, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट, आज तक इंडिया में कभी भी Financial Emergency नहीं लगाई गई है, ठीक है। कब लगाई जाती है? अगर भारत की जो वित्तीय या फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ख़राब हो, जैसा कि एग्जांपल की हम बात करें आज के टाइम पे आपको पता है पाकिस्तान की माली हालत बहुत खस्ताहाल है। खैर उसको लोन मिल गया इधर उधर से थोड़ा बहुत, बट अगर लोन नहीं मिलता, अगर वैसे ही उससे बुरी कंडीशन या उससे और ज़्यादा हालात ख़राब हो जाएं, ये मान लो कि अगर इंडिया में ऐसे हाल हो जाते हैं, तो उस कंडीशन में Financial Emergency लगाई जाती है। इसका मतलब ये होता है कि हमारे देश के पास पैसे की बहुत कमी हो गई है, तो हमें हमारे खर्चे होते हैं वो बहुत कम करने होते हैं। और देखो गवर्नमेंट का जो मेजर खर्चा होता है ना, वो गवर्नमेंट के जो एम्प्लॉय होते हैं ना, इनकी मतलब सैलरी, इनके जो कार्यभार, ये बहुत ज़्यादा बड़ा खर्चा होता है। तो जब भी Financial Emergency लगती है ना, तो जो गवर्नमेंट वर्कर्स होते हैं ना, इनकी सैलरी है उसमें कटौती हो जाती है या फिर इनकी सैलरी बंद भी की जा सकती है।
ये आप ध्यान रखना, अगर Financial Emergency नहीं लगाई गई है ना, उस कंडीशन में आप सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज है ना, इनकी सैलरी में कटौती नहीं कर सकते। मतलब सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजों की अगर आपको कटौती करनी है तो वो सिर्फ और सिर्फ आप Financial Emergency लगाने के बाद ही कर सकते हो, इसके अलावा आपके पास कोई मेथड नहीं है। जो सैलरी वगैरह हो गई या फिर और भी जो उनको डेली अलाउंस, ट्रेवल अलाउंस वगैरह मिलते हैं, उनमें कटौती का सिर्फ एक ही ऑप्शन होता है, वो होता है Financial Emergency के बाद ही किया जा सकता है। तो ऐसे कुछ पॉइंट यहाँ पे हैं। बाकी देखो जो वित्तीय आपातकाल में कुछ ज़्यादा है नहीं, तो सारे पॉइंट्स थे वो हमने यहाँ पे कवर कर लिए। तो ये थी हमारी इमरजेंसी का टॉपिक, सारा यहाँ पे कवर हो गया है। अब हम आगे से डिस्कस करेंगे, वो अभी नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, वो है भारतीय संसद या इंडियन पार्लियामेंट। तो आज हम इंडियन पार्लियामेंट का जो नेक्स्ट नेक्स्ट जो हम लेक्चर है इसको हम कवर करने वाले हैं। इसमें हम जो लोकसभा है, राज्यसभा है, मंत्री परिषद है, कैबिनेट मिनिस्टर वगैरह हैं, ये सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं कि विधेयक किस तरीके के होते हैं, कितने कितने विधेयक होते हैं, कौन कौन से जो अकाउंट होते हैं, पब्लिक अकाउंट हो गया, इसके साथ ही कानून बनाने की सारी प्रक्रिया हम देखने वाले हैं, मनी बिल, फाइनेंशियल बिल के बारे में डिस्कस करेंगे, इनमें डिफरेंस क्या है, क्या क्या गाइडलाइंस हैं इसकी, किस किस कंडीशन में कौन सा बिल लाया जा सकता है, जो आधार था इसको मनी बिल के तहत इंट्रोड्यूस किया गया, ये क्या सही था गलत था, ये सारे पॉइंट्स हैं वो आगे आ जाएंगे। और हम जो कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है उनको भी हम यहाँ पे कवर कर लेंगे, क्योंकि देखो कुछ कुछ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और फिर हम देखेंगे मेजोरिटी। तो मेजोरिटी देखो मे भी हो सकता है कि हम अलग से डिस्कस करेंगे, जैसा मैंने आपको पहले कहा था। तो देखता हूँ अगर आज उसका अलग से लेक्चर बना मेजोरिटी का, तो पहले मेजोरिटी को डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि वो बेसिकली चार पांच टाइप की मेजोरिटी हैं अलग अलग केसेस में, तो वो आपको अच्छे से समझ में भी आ जाएंगी, इसलिए मैं उनको कवर कर लूँगा। तो फिलहाल के लेक्चर में इतना ही है। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बेझिझक बताइए। तो फिलहाल के लेक्चर में इतना ही है। तो thank you, thank you very much for discussion.